Class 11th physics unit 2 का बहुत महत्वपूर्ण प्रश्न है, रेखीय वेग और कोणीय वेग में संबंध। हम दोनों की डेफिनेशन भी लेंगे और इनके बीच में relation भी निकालेंगे। तो सबसे पहले आप यहाँ देखिए, ये एक वृत्तीय मार्ग आपको दिखाई दे रहा है और इस वृत्तीय मार्ग का केंद्र यहाँ पर ओ है और त्रिज्या कितनी है, स्मॉल आर है। हम एक कण को यहाँ मानते हैं, ये कैपिटल ए प्लेस पर एक कण है, कैपिटल ए स्थान पर एक कण है जो ए से बी की ओर गति कर रहा है। तो वो कण जो है ए से बी पर पहुंचता है तो उसको पहुंचने में डेल्टा टी समय लगता है, ठीक है। और इस समय कण का जो ए से बी तक की जो उसकी ए बी के अनुदिश जो दूरी है वो डेल्टा एस है, तो हम कह सकते हैं उसका रेखीय विस्थापन डेल्टा एस है। और ए से बी तक पहुंचने में वो वृत्तीय मार्ग के केंद्र से डेल्टा थीटा कोण घुमा है, तो हम कहेंगे उसका जो कोणीय विस्थापन है वो डेल्टा थीटा है। तो चलिए इसको थ्योरी के रूप में जरा हम देख लेते हैं। तो माना हमारे पास में कोई कण है जो ओ केंद्र और आर त्रिज्या के वृत्तीय पथ पर क्या कर रहा है, गति कर रहा है। तो माना ये जो कण है ये समय अंतराल डेल्टा टी में चाप ए बी के अनुदिश इस तरीके से डेल्टा एस दूरी तय करके क्या करता है, ए से बी तक पहुंच जाता है। मतलब कण का जो रेखीय विस्थापन है उसको हम डेल्टा एस मान सकते हैं और इत, और कण का जो कोणीय विस्थापन है उसे हम कहेंगे डेल्टा थीटा, क्योंकि इतनी देर में वह यहाँ से डेल्टा थीटा कोण घूम जाता है। तो ऐसे में ये हमारा डेल्टा एस जो है वो रेखीय विस्थापन है और डेल्टा थीटा हमारा कोणीय विस्थापन है। अब जब मैं इनके बीच में relation लेने जाऊंगा तो बहुत मज़ेदार बात होगी कि इनकी डेफिनेशंस के साथ ही मैं relation निकाल के दे दूंगा। जैसे रेखीय वेग, तो रेखीय वेग जस्ट वैसा ही है जैसा कि हमारा वेग होता है। जैसे वेग होता है कि विस्थापन की दर को क्या कहते हैं, वेग, वेग बराबर विस्थापन बटे समय, यही होता है ना। तो बस इसमें रेखीय शब्द बढ़ा दीजिए, तो रेखीय वेग क्या होगा, रेखीय विस्थापन की दर को रेखीय वेग कहते हैं, अर्थात रेखीय वेग बराबर रेखीय विस्थापन बटे समयांतर। तो ऐसे में आप यहाँ पर रेखीय वेग को क्या लिखते हैं, हमें पता है, हम वेग को क्या लिखते हैं, v लिखते हैं। यहाँ पर रेखीय विस्थापन कितना है, डेल्टा एस है। समय अंतराल कितना हुआ ए से बी तक जाने का, डेल्टा टी हुआ। तो ये v is equal to del S upon del T हमारी इक्वेशन नंबर वन हो जाएगी और ये हमारा रेखीय वेग का सूत्र भी यहाँ पर हो जाएगा। जब हमें इसके साथ साथ कोणीय वेग निकालना हो, बहुत आसान, आप रेखीय वेग के स्थान पर, रेखीय के स्थान पर कोणीय लिख दीजिए और इन्हीं तीन जो ये लाइन आपको नजर आ रही है इनको ऐसा कैसा लिखेंगे। देखिए मैं टेक्निक बता रहा हूँ, टेक्निक से आप इसको लिख लीजिएगा। तो रेखीय वेग की जगह हो गया कोणीय वेग। अब कोणीय वेग हुआ तो कोणीय विस्थापन, देखिए यहाँ था रेखीय विस्थापन की दर को रेखीय वेग कहते हैं, तो यहाँ लिखना है कोणीय विस्थापन की दर को कोणीय वेग कहते हैं, अर्थात रेखीय वेग बराबर रेखीय विस्थापन अपान समय अंतराल। तो यहाँ लिखेंगे कोणीय वेग बराबर कोणीय विस्थापन बटे समय अंतराल। तो बिल्कुल आपको कोणीय वेग की डेफिनेशन भी यहाँ से रेडी होती है। अब कोणीय वेग को हम व्यक्त करते हैं ओमेगा से। किससे व्यक्त करते हैं, ओमेगा से। ओमेगा हो गया, कोणीय विस्थापन यहाँ कितना हुआ, डेल्टा थीटा, और समय अंतराल हुआ डेल्टा टी। ये हमारी इक्वेशन नंबर टू हो गई। तो हमने यहाँ यह समझा कि एक बार हमको रेखीय वेग का सूत्र लिखना है, एक बार हमको कोणीय वेग का सूत्र लिखना है, उसके बाद हम इसमें रिलेशन कर पाएंगे। आइए देखते हैं। तो देखिए ये आपका रेखीय वेग है, ये रेखीय विस्थापन डेल्टा एस और ये समय अंतराल डेल्टा टी और ये कोणीय वेग ओमेगा, ये कोणीय विस्थापन डेल्टा थीटा और समय अंतराल डेल्टा टी। तो रेखीय वेग वी और कोणीय वेग ओमेगा में हमको यहाँ रिलेशन लाना है। तो यहाँ पर एक बात जो आप जानते हैं बस उसे चलाना कि कोण बराबर होता है चाप बटे त्रिज्या। अब यहाँ देखिए कोण कितना है, डेल्टा थीटा, चाप कितना है डेल्टा एस, त्रिज्या कितनी है आर है। तो del theta is equal to हो जाएगा डेल एस अपान आर. ये देखिए कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या। तो ये जो रिलेशन है ये इस डेल थीटा और डेल एस के बीच में रिलेशन आ गया। यही रिलेशन आपको इन दोनों राशियों के बीच में रिलेशन देगा। तो आपको कुछ नहीं करना है, दोनों रेखीय वेग कोणीय वेग की डेफिनेशन लिख के समीकरण नंबर एक दो कर दीजिएगा, फिर कोण बराबर चाप बटे त्रिज्या से del theta is equal to del S upon R हो गया। अब ये जो डेल थीटा का मान है समीकरण नंबर यहाँ पर दो में रख दीजिए। जैसे ही आप दो में रखेंगे तो क्या होगा, देखिए आप, अब दो क्या है, है ना, ये आप कहाँ रखने जा रहे हैं इसको, समीकरण दो में डेल थीटा का मान रखिए तो ओमेगा इज इक्वल टू हो जाएगा, देखिए बटा में डेल्टा टी तो है ही, ठीक है। तो देखिए ये देखिए ओमेगा इज इक्वल टू, देखिए मैंने यहाँ से ओमेगा लिख लिया, इज इक्वल टू, ये इज इक्वल टू हो गया। और ये देखिए डेल थीटा की जगह यहाँ पर ये डेल थीटा के प्लेस पर लिखा डेल एस अपान आर, ये देखिए डेल एस अपान आर, और ये डेल टी ऐसा कैसा है, ठीक है। क्या किया, डेल्टा थीटा के प्लेस पर डेल एस अपान आर लिख दिया है, डेल्टा एस अपान आर, ठीक है, डेल्टा एस बटे आर लिख दिया है, तो डेल्टा एस बटे आर इंटू डेल्टा टी हो गया, ठीक है। अब आप ध्यान से देखिए डेल्टा एस बटे डेल्टा टी, ये डेल्टा एस बटे डेल्टा टी को क्या बोलते हैं, वी बोलते हैं, रेखीय वेग बोलते हैं। तो इसकी जगह हमें क्या लिखना है आप समीकरण नंबर एक से, तो समीकरण नंबर एक से हम इसकी जगह लिखेंगे, ये हमारा हो जाएगा ओमेगा इज इक्वल टू, समीकरण एक से ओमेगा इज इक्वल टू हो जाएगा डेल एस बटे डेल टी की जगह हमें लिखना है, देखिए डेल एस बटे डेल टी की जगह हमको लिखना है वी, तो ये हो जाएगा वी बटे आर, ये डेल एस बटे डेल टी की जगह वी लिख दिया तो ये हो गया वी बटे आर, और आप यहाँ से क्रॉस गुणा कर दीजिए तो ये हो जाएगा v is equal to omega R. और यहाँ से हमारा एक बहुत महत्वपूर्ण रिलेशन निकलेगा, वी क्या है हमारा रेखीय वेग है, ओमेगा क्या है कोणीय वेग है, और आर क्या है वृत्तीय मार्ग की त्रिज्या। तो रेखीय वेग जो है वो कोणीय वेग और वृत्तीय मार्ग की त्रिज्या के गुणनफल के बराबर होता है, और v is equal to omega R हमारा एक इंपॉर्टेंट रिलेशन है। Thank you.